जय माता दी। कैसे हैं आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। और हैप्पी दशहरा। आज मैं बता रही हूँ कैसे माँ दुर्गा मेरे ऊपर कितनी बड़ी कृपा की हैं और सत्रह साल बाद भगवान मेरी झोली में बेटी दी और गर्भ में कैसे उसको बचा के रखे और दुनिया में लाने में मेरी कितनी मदद की। वो एक अलग बात है कि दुनिया में आने के बाद आज मेरी बेटी और मैं एक मान सम्मान पाने के लिए संघर्ष कर रही हूँ। लेकिन लोग जो भी करें, लेकिन हम लोगों पे माता रानी की बहुत ही ज़्यादा कृपा है। आज मैं वही बताने जा रही हूँ। दो साल पहले गणेश पूजा के बाद, जैसे कि मैंने पहले की वीडियो में बताया हुआ है, कल हो के मुझे पता चला कंसीव हुई, बहुत अच्छा लगा। लेकिन नवरात्रे से एक दिन पहले मुझे अचानक बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी कि अब पहले की तरह एक बार और मेरे ट्यूब में चले गए थे बच्चे। जब मेरी देवरानी की शादी हुई थी उस साल कंसीव हुआ था और वो बच्चा ट्यूब में चला गया था। उसके बाद सत्रह साल से मैं संघर्ष कर रही हूँ, मुझे कंसीव नहीं हो रही थी। और कई लोगों ने मुझे बोला कि तुम्हारे देवरानी का पैर कितना गंदा है कि आते ही तुम्हारे बच्चे को खा गई। <clears throat> लेकिन मैंने कभी भी ध्यान नहीं दिया ये सब चीज़ पे और पढ़े लिखे होने के कारण मैं अपना इलाज कराती रही और मेरा भी मन था कि मेरा भी दूसरा बच्चा हो। इस वजह से मैं अपना इलाज करवाती रही, लाखों रुपए खर्च कर दिए, बहुत संघर्ष किया, लेकिन रिज़ल्ट नहीं मिल रहा था। लेकिन माता रानी की कृपा कहिए कि सत्रह साल बाद कामयाबी मिली। मैं आगे बताऊंगी कि मैं इतना संघर्ष क्यों कर रही थी। पहले बता देती हूँ कि माता रानी ने मेरी बेटी को गर्भ में कैसे बचाया।
जब मैं हॉस्पिटल गई तो मैं बिल्कुल सोच चुकी थी कि ये बच्चा भी नहीं रहा, लेकिन जब मैं गई तो डॉक्टर ने जब टेस्ट किया तो डॉक्टर ने बोला नहीं बच्चा ठीक है, ब्लीडिंग है, कुछ इंजेक्शन लगाएंगे और बेड रेस्ट करो तो ठीक हो जाएगा। जॉइंट बिजनेस था, मेरे हस्बैंड भी नहीं गए थे साथ में। उन्होंने यही बोला कि अगर कोई ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम होगा तो फ़ोन कर देना, मैं आ जाऊंगा, अभी मेरा कुछ काम है। काम कहने को जॉइंट फैमिली था, मेरे हस्बैंड दिन रात करते हैं मेहनत, लेकिन एक जो लेडीज़ का सपोर्ट होता है कि भाई अगर जेंट्स बाहर काम कर रहे हैं और लेडीज़ एक दूसरे को हेल्प करो, मदद देने के लिए मैं हूँ उस घर की औरत, लेकिन लेने के लिए नहीं हूँ। मुझे जो भी संघर्ष करना है, जो भी करना है, अकेले करना है, लेकिन अगर किसी को मदद की ज़रूरत है उसके लिए जॉइंट फैमिली है। कोई नहीं, मैं गई वहाँ पर, जब इंजेक्शन बोला डॉक्टर ने, मेरे पास पैसे तो थे लेकिन कौन लेके आता। एम्स में जानते हैं, दिल्ली के एम्स में कितना दूर में फिर मेडिकल दवाई मिलती है, लेकिन बस यही कहिए, इतना अपनोपन का ठुकराना और मैं क्यों ज़िंदा हूँ और कैसे मेरी ज़िंदगी आसानी से कट जाती है। आज एक मैं राज बता रही हूँ, मेरे लाइफ में अपने जितने दुख देते हैं, यकीन मानिएगा घर के बाहर मैं जैसे कदम रखती हूँ और मेरे जितने भी परेशानी होते हैं, भगवान खुद तो नहीं आ सकते, लेकिन हर जगह पे मैंने देखा है अपनों को वो भेज देते हैं। और अनजान लोग, बस मैंने एक बार बोला भैया मेरे कोई नहीं है, ये इमरजेंसी का इंजेक्शन लगाना है, आप ला देंगे क्या? पाँच सात सौ का इंजेक्शन होगा, लेकिन मैंने विश्वास पे उनको दो हज़ार का नोट दे दिया और यकीन मानिएगा वो लेके आए और फिर डॉक्टर ने मुझे इंजेक्शन लगा दिया और सब कुछ ठीक था। इसलिए मेरी खुद भी सोच थी कि चाहे जॉइंट के लिए हस्बैंड मेरे काम कर रहे हैं या अगर पर्सनल काम करते तो काम तो काम ही है। इसलिए सत्रह साल में धक्के तो ज़रूर खाई इलाज में, लेकिन अपने हस्बैंड का भी सपोर्ट बहुत कम लिए। जितना हो सके मैंने खुद ही सब कुछ किया। फिर इंजेक्शन लगवा के कैब करके मैं घर आ गई और क्योंकि कल से कल स्थापना था, डॉक्टर ने तो बोला था रेस्ट करने के लिए, लेकिन मुझे माता रानी पे इतनी आस्था थी, विश्वास था, मैंने बोला नहीं, जब मैंने दो साल ही कलश स्थापना किया और तीसरे साल में भगवान ने मुझे इतने सालों बाद गर्भ में दे दिया है, तो माता रानी ही मेरे बच्चे को रक्षा करेंगे और मैं कलश स्थापना ज़रूर करूँगी। और फिर कल सामान जल्दी जल्दी शाम में मंगवा के और मैं पंडित जी से पूजा करवाती थी विधि विधान से।
पूजा नौ दिन किए। बहुत ज़्यादा पेन था मतलब पाँच मिनट मेरे से बैठा नहीं जाता था, फिर भी मैं पूरा विधि विधान से पूजा की, हवन कर किए, प्रसाद बना के सब कुछ जैसे मैं ये सब वीडियो में दिखाती हूँ, वैसे उस साल भी किए। ब्लीडिंग होते रहा, लेकिन मैं अखंड जोत जलाती रही, पूजा विधि विधान से करती रही, क्योंकि डॉक्टर ने बोला था ब्लीडिंग धीरे धीरे बंद हो जाएगा, तुम्हारे घर में बच्चा है। तो तकलीफ़ बहुत हुआ, लेकिन मैं आस्था के साथ लगी रही और यकीन मानिएगा दशहरा के दिन तक बिल्कुल ब्लीडिंग बंद हो गया और दर्द तो खैर नौ महीना होते रहा, लेकिन ब्लीडिंग बंद हो गया और मैं फिर बच्चे को, बेटी को जन्म दे पाई। उसके बाद भी मैं तीन महीने में लोगों को बताती, लेकिन तीन महीने के अंदर ही मुझे पता चल गया था लक्षण से कि इस बार भी मेरी बेटी ही है। और क्योंकि कोई भी दूसरे के बहकावे में या बातों में आ जाता है तो मैं नहीं चाहती थी कि लोग जानें कि इतने सालों बाद बच्चा होने वाला है तो सब लोग राय विचार पहले से भी देते थे कि अगर होगा तो अल्ट्रासाउंड कराना। तो मैं किसी के बातों में ना आके मैं अल्ट्रासाउंड करवा लूँ और अल्ट्रासाउंड के बाद अगर लड़की होता तो मैं ख़त्म कर दूँ। उस वजह से मैंने जानबूझ के किसी को भी पाँच छः महीने बताया ही नहीं। और जब मुझे लगा कि अब कुछ भी नहीं हो सकता, अब तो मेरी बेटी दुनिया में आके ही रहेगी, फिर मैंने सबको बारी बारी बताया कि मैं माँ बनने वाली हूँ। इस तरह से दुर्गा माँ ने भी मेरी बेटी को बचाया और मैं अपना थोड़ा सा दिमाग लगा के अपनी बेटी को बचाई। मैंने सोचा जो भगवान देंगे वो मैं लूँगी। आखिर कुछ सोच के ही उन्होंने सत्रह साल बाद दिया होगा। मेरी किस्मत में जो लिखा है वो कोई नहीं बदल सकता है। इस तरह से मेरी बेटी हो गई हो गई, लेकिन लोगों को बिल्कुल भी खुशी नहीं। जैसे कि मैंने पहले भी बोला, मेरी शादी हुई, लेकिन पता नहीं कौन से मेरे पिछले जन्म का मदर इन लॉ बदला ले रही है, मुझे कभी भी पसंद नहीं की। और जब मैं पहली बार माँ बनने वाली थी तो हमेशा डराती थी कि इस घर में अगर बेटी हुआ तो किसी को भी पसंद नहीं है। मतलब बहुत ज़्यादा मैं डरी हुई थी कि मेरी वैसे भी मान सम्मान इज़्ज़त नहीं है, अगर बेटी हो गई तो और भी नहीं होगा। और पता नहीं माता रानी मेरी क्या परीक्षा ले रही हैं और ले रही थी उन दिनों में भी कि मुझे बेटी ही हुआ और मेरा मान सम्मान नहीं लौटा। लेकिन मैं बेटी को तो नहीं छोड़ देती, ना अभी ना सत्रह साल पहले। मैं अपने बल पे उस टाइम भी बेटी को संभाली, आज भी संभाल रही हूँ। लेकिन एक जो इज़्ज़त मान सम्मान होता है, भगवान ने मुझे धन दौलत, बाहर में मेरी इज़्ज़त बहुत है, सब कुछ है, लेकिन घर में और जो आस पड़ोस के समाज में बेटा ना होने के कारण मेरी कुछ भी इज़्ज़त नहीं है। आप लोग सोच रहे होंगे सत्रह साल इतना संघर्ष, इतना इलाज, लाखों रुपए खर्च करने की क्या ज़रूरत है। तो एक इच्छा थोड़ी सी एक कोने में मेरी भी थी कि मेरा भी अगर परिवार कंप्लीट हो जाए तो अच्छा है, लेकिन ये जो दुनिया समाज है, अगर आपको एक बेटा है तो कोई नहीं कहेगा कि भाई दूसरा भी होना चाहिए, लेकिन बेटी है तो ज़रूर कहेंगे कि अगर आपका एक और बेटा हो जाता तो अच्छा था। और इस चीज़ को मैं भी मानती हूँ, कोई बुरा नहीं है। परिवार कंप्लीट होना और मन में इच्छा रखना ये किसी के लिए गलत भावना नहीं है। लेकिन अगर नहीं हो रहा है या दो बेटी हो गया तो आप सबके नज़र में ज़ीरो हो, सब कुछ होते हुए भी आपका मान सम्मान नहीं मिल रहा है, आप गलत हो, ऐसा तो कुछ नहीं है। क्योंकि एक औरत ही जान सकता है, औरत क्या जेंट्स भी जानते हैं कि आजकल किसी के हाथ में नहीं है बेटा और बेटी। और बेटी आजकल कहाँ से कहाँ क्या नहीं कर रही है, किस बात का टेंशन है, दान दहेज, पढ़ाई लिखाई, आजकल तो बेटी क्या नहीं कर रही है। लेकिन भारत देश दुर्गा पूजा का पूजा होता है, माँ को, औरत को, सबको दर्जा देते हैं दुर्गा माँ का। लेकिन हकीकत में अगर बेटी को आपने जन्म दे दिया या बेटी ने जन्म ले लिया तो ज़िंदगी भर संघर्ष करते रहिए, लेकिन आपको ये बैकवर्ड समाज में इज़्ज़त नहीं मिलने वाली है। बेटा चाहे जैसा भी हो, मारे पीटे, गाली गलौज, भूखे रखे, कुछ भी रखे, लेकिन बेटा है। बेटी आपको सब कुछ दे, सब कुछ करे, मान सम्मान सब कुछ दिलाए, लेकिन है तो वो बेटी ही ना। आज बताइए, एक औरत अगर ऐसा सोचे तो सच में बेचारी बेटी क्या करे। लेकिन मैं वैसे नहीं कर सकती हूँ। भगवान ने अगर जन्म दिया है मेरे कोख में, इतने सालों बाद अगर भगवान ने भेजा है और इसको रक्षा किया है, तो मैं मरते दम तक मैं अपना सारा फ़र्ज़ निभाऊंगी। भले ही लोग मेरी बेटी को या मुझे मान सम्मान दे या ना दे, मैं बहुत फैमिली के लिए इतने सालों संघर्ष कर चुकी हूँ, जी चुकी हूँ, कई बार बता चुकी हूँ कि जॉइंट फैमिली के लिए मैं हर तीज त्यौहार में जाया करती थी, प्रणाम किया करती थी और त्यौहार मनाया करती थी। लेकिन इस बार मेरी दोनों बेटी का इज़्ज़त का धज्जियाँ उड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो रही है। मैं अपने लिए नहीं, मैं अपनी तो बहुत बार बेइज्जती करवा चुकी हूँ, लेकिन दोनों बेटियों की खातिर अब मैं पहली बार इस चीज़ को ड्रॉप कर रही हूँ। मैं पहली बार कदम आगे नहीं बढ़ा रही हूँ और आप यकीन मानिए, मेरे ना कदम बढ़ाने से उधर से एक बार भी पहल नहीं हुआ, थोड़ा भी नहीं हुआ। अब आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि क्या जॉइंट फैमिली मेरी वजह से इतने सालों से टिकी रही या उन लोगों की वजह से। माता रानी का दिन है, बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलूँगी। जितना मेरे साथ गलत हुआ, भगवान गवाह है, समाज गवाह है, सब लोग गवाह है। जितना मेरे साथ गलत हुआ उसके मुताबिक मैंने पाँच दस परसेंट भी गलत नहीं किया है। ये मेरा आत्मा जानता है, सब जानते हैं। हाँ, हल्का फुल्का मैं भी कलयुग में हूँ। जब गलत आरोप लगाओगे, जब बहुत ज़्यादा गलत मेरे साथ करोगे तो मैं थोड़ा बहुत बोल तो सकती हूँ, चिल्ला तो सकती हूँ, लेकिन लैंग्वेज गलत, हाथ का गलत इस्तेमाल करना, वो सब मैंने, भगवान जानता है, मैंने आज तक कभी नहीं किया। लेकिन वो लोग का आत्मा जानता होगा कि इतना फ़र्ज़ सब कुछ अच्छे से निभाते हुए, इतना कुछ गलत मेरे साथ होते हुए भी मैंने कभी भी कोई तीज त्यौहार में नहीं छोड़ा। आखिर मेरी बेटी की क्या गलती? मैंने आपको बताया कि जब मेरी देवरानी आई, उसका प्यार कैसा था, उसके दोनों बच्चे आए तो अनलक्की साबित हुए मेरे लिए। तीनों के तीनों सब जो भी है लाइफ में मेरे, वो सब लोग मेरे लिए अनलक्की साबित हुए। लेकिन आप यकीन मानिएगा, मैं माता रानी कसम खा कर बोलती हूँ, मैंने कभी भी सपने में उन लोगों को गलत नहीं समझा, क्योंकि मैं ये सब पे विश्वास ही नहीं करती थी कि किसी के कदम आने से मेरा बच्चा खो जाएगा या मेरा बिज़नेस में लॉस हो जाएगा या मुझे स्टोर रूम नसीब होगा। मुझे बस लगता था कि जो भी हो रहा है कुछ सोच समझ के भगवान कर रहे होंगे, मेरा ही कुछ पिछले जन्म का कर्म होगा जिसकी वजह से आज मैं इतना धक्के खा रही हूँ, इलाज करा रही हूँ या लॉस मेरा बिज़नेस में हुआ, सब कुछ मैं अपने ऊपर ले लेती थी। क्यों? क्योंकि मुझे जॉइंट फैमिली चाहिए था। मुझे अगर मैं लोगों से नफ़रत करूँ तो मैं जॉइंट फैमिली कैसे रख सकती थी? नफ़रत तो जानते हैं, नफ़रत आप एक दिन दो दिन छुपा सकते हैं, आप तीसों दिन बर्थडे, सालगिरह, अच्छे से त्यौहार मनाना, हंसना बोलना, खाना पीना, ये कोई एक्टिंग तो था नहीं लाइफ में। ये सब जो भी कर रही थी मैं रियल में कर रही थी। इसलिए मैं ईमानदारी से कह रही हूँ, मैंने सारे रिश्ते ईमानदारी से निभाए।
अब बहुत हो गया। अगर इतनी मासूम छोटी सी बच्ची पे किसी को दया नहीं आ रही है तो कोई नहीं, अब मैं भी किसी के पास गिड़गिड़ाऊँगी नहीं। मैं क्योंकि जानती हूँ मेरी कोई गलती नहीं है, मेरी बेटियों की कोई गलती नहीं है, मैंने अपना पूरा फ़र्ज़ निभाया। लेकिन अगर वो लोग को साइड होना है, सेपरेट होना है सिर्फ एक दौलत प्रॉपर्टी के लिए, तो कोई नहीं जी, मुबारक हो आपको सारी दौलत। और मुझे पूरा विश्वास है जो माता रानी ने मेरी बेटी को मेरे ज़िंदगी में भेजा है वो सब चीज़ के साथ ही भेजा है। और मैं मरते दम तक अपनी बेटियों के लिए जो हो सकेगा मैं करती रहूँगी। और आप लोग भी मेरा साथ दीजिए, मेरे बच्चे को प्यार दीजिए।